चलिए आज हम देखेंगे दिल्ली सल्तनत से जुड़े प्रश्नों की सीरीज, जो भारतीय इतिहास का महत्वपूर्ण टॉपिक है। यहाँ हम देखेंगे कुछ प्रश्नों को जो पहले एग्जाम में या तो पूछे गए हैं या आने वाले एग्जाम में इनके आने की पूर्ण संभावना है। तो चलो देखते हैं इन प्रश्नों को। इनसे बाहर एग्जाम में क्वेश्चन बनने की संभावना बहुत कम है। तो देखते हैं अपना पहला प्रश्न। हमारा पहला प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत में अंतर्विरोधों का विस्मयकारी मिश्रण किसे कहा जाता है? तो किस शासक को कहते हैं हम अंतर्विरोधों का विस्मयकारी मिश्रण, मतलब जिसमें विरोधाभासी आदतें मौजूद थी। तो इसका सही आंसर है मोहम्मद बिन तुगलक, जिसको हम पागल बादशाह भी कहते हैं। तो इनकी नीतियों से ऐसा लगा कि ये अपनी ही नीतियों का बार बार विरोध भी करते हैं और समर्थन भी करते हैं। तो अंतर्विरोधी विस्मयकारी मिश्रण था इनके व्यक्तित्व में। तो देखते हैं अगला प्रश्न, खतौली या घटौली का युद्ध कब हुआ? तो खतौली और घटौली का जो युद्ध था वो कब हुआ? तो इसका सही आंसर है 1517 में। 1517 में राणा सांगा और लोधी शासक इब्राहिम लोधी के मध्य हुआ था खतौली का युद्ध, जिसमें राणा सांगा ने इब्राहिम लोधी को हराया था। अगला प्रश्न, सैनिकों को नगद वेतन देना किसने प्रारंभ किया? तो किस शासक ने सैनिकों को नगद वेतन देना प्रारंभ किया? तो ये किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। अलाउद्दीन खिलजी ने सेना को बहुत महत्व दिया था, इसलिए उसने सेना को नगद वेतन दिया था। अगला प्रश्न, बलबन किसका मलिक नायब अर्थात रीजेंट था? तो दिल्ली सल्तनत में एक पद था मलिक नायब रीजेंट, जो राजा के ठीक बाद का पद था। तो ये पद बलबन के पास था नासिरुद्दीन महमूद के समय, नासिरुद्दीन महमूद। अगला प्रश्न, इक्ता संस्था का प्रयोग किसने किया था? तो सैनिकों को वेतन के बदले जमीन देना इस, इसी का अर्थ था इक्ता। तो ये था, ये शुरू किया था इल्तुतमिश ने, जो गुलाम वंश का दूसरा शासक था। अगला प्रश्न, तैमूर ने भारत पर कब आक्रमण किया? तो तैमूर ने भारत पर कब आक्रमण किया? तो इसका सही आंसर है तेरह सौ अठानवे में तैमूर ने भारत पर आक्रमण किया। और उस समय जो भारत का राजा था या जो दिल्ली का सुल्तान था वो था नासिरुद्दीन महमूद तुगलक वंश का। अगला प्रश्न, सर्वाधिक विद्रोह किस सुल्तान के काल में हुए? तो सर्वाधिक विद्रोह किस सुल्तान के काल में हुए? तो इसका सही आंसर है मोहम्मद बिन तुगलक। दक्षिण भारत की दो मुख्य वंश बहमनी और विजयनगर वंश नहीं साम्राज्य, ये दोनों इसी के समय अलग हुए थे शेष भारत से। अगला प्रश्न, इल्तुतमिश शासक बनने से पूर्व कहाँ का सूबेदार था? तो जो गुलाम वंश का दूसरा शासक है इल्तुतमिश, वो शासक बनने से पूर्व सूबेदार था बदायूं का। अगला प्रश्न, युद्ध में वीरगति पाने वाला एकमात्र सुल्तान था। तो दिल्ली का एकमात्र सुल्तान जो युद्ध में जिसको वीरगति प्राप्त हुई वो थे लोधी, अंतिम शासक लोधी वंश के इब्राहिम लोधी। इसके बाद मुगल शासक बाबर गद्दी पर बैठे। अगला प्रश्न, बेरोजगारों हेतु रोजगार दफ्तर की स्थापना किस सुल्तान ने की थी? तो जो बेरोजगारों हेतु रोजगार दफ्तर की स्थापना जिस सुल्तान ने की उसका नाम था फिरोज तुगलक।
अगला प्रश्न, किसने लाख बख्श और कुरान खां की उपाधि धारण की थी? तो कौन सा शासक ऐसा था जिसने लाख बख्श और कुरान खां की उपाधि धारण की थी? तो ये था कुतुबुद्दीन ऐबक, जो दिल्ली सल्तनत का पहला सम्राट सुल्तान था। अगला प्रश्न, कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी थी। तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने कहाँ से शासन किया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने लाहौर से शासन किया। बाद में राजधानी दिल्ली इल्तुतमिश लाया। अगला प्रश्न, सिंचाई हेतु नहर निर्माण करवाने वाला दिल्ली का पहला शासक था। तो सिंचाई हेतु नहर निर्माण करवाने वाला दिल्ली का पहला शासक था गयासुद्दीन तुगलक, जबकि दिल्ली में सर्वाधिक नहरों का निर्माण कराने वाला शासक था फिरोज शाह तुगलक। अगला प्रश्न, कृषि विभाग दीवान अमीर कोई की स्थापना किसने की? तो दिल्ली में जो कृषि कृषि विभाग था दीवान अमीर कोई, उसकी स्थापना की थी मोहम्मद बिन तुगलक ने। किसानों के लिए बहुत काम किए थे तुगलक ने। अगला प्रश्न, कुतुबुद्दीन ऐबक ने कहाँ सत्ता ग्रहण की? तो कुतुबुद्दीन कुतुबुद्दीन ऐबक की हम बात कर चुके हैं, इन्होंने लाहौर में सत्ता ग्रहण की और लाहौर से शासन भी किया। चार वर्ष का इनका शासन रहा 1206 से 1210 तक। अगला प्रश्न, किन सुल्तानों को मामलूक सुल्तान कहा जाता है? तो किन सुल्तानों को मामलूक सुल्तान कहा जाता था? तो गुलाम वंश जो पहला वंश था दिल्ली का, उसके सुल्तानों को कहते हैं मामलूक सुल्तान। मामलूक का अर्थ होता है स्वतंत्र माता पिता से जन्मे हुए गुलाम, मतलब जिनके माता पिता तो स्वतंत्र थे पर उनको गुलाम बना लिया गया था। अगला प्रश्न, किस शासक ने स्वयं को खलीफा घोषित किया? तो दिल्ली सल्तनत में एक शासक ऐसा भी था जिसने स्वयं को खलीफा घोषित किया था, तो वो था मुबारक शाह खिलजी, खिलजी वंश का शासक। अगला प्रश्न, खिलजी वंश का संस्थापक कौन था? तो खिलजी वंश का जो संस्थापक था वो था जलालुद्दीन खिलजी। जलालुद्दीन खिलजी ने बारह सौ नब्बे में खिलजी वंश की स्थापना की, गुलाम वंश का अंत करके। अगला प्रश्न, दिल्ली का वास्तविक संस्थापक किसे कहा जाता है? तो हम किसे दिल्ली का वास्तविक संस्थापक कहते हैं? तो ये कहते हैं हम इल्तुतमिश को, क्योंकि इल्तुतमिश ने ही दिल्ली सल्तनत को जो ऐबक ने सपने देखे थे उन्हें पूरा किया और दिल्ली में तुर्क तुर्क जो सल्तनत थी उसकी स्थापना की। अगला प्रश्न, उलुग खां किसकी उपाधि थी? तो उलुग खां उपाधि थी बलबन की, और बलबन को ये उपाधि दी थी नासिरुद्दीन महमूद ने, जो उस समय राजा था और ये बलबन उसका रीजेंट था। अगला प्रश्न, इब्न बतूता कहाँ का निवासी था? तो दिल्ली सल्तनत में एक विदेशी यात्री घूमने के लिए आया, बहुत प्रसिद्ध इब्न बतूता। तो ये कहाँ के थे? तो ये थे मोरक्को के, और ये आए थे मोहम्मद बिन तुगलक के समय में। अगला हमारा प्रश्न, जौनपुर नगर की स्थापना किसने की? तो दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने जौनपुर नगर की स्थापना की? तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा फिरोज तुगलक ने। अगला हमारा प्रश्न, सांकेतिक मुद्रा किस शासक ने प्रचलित की? तो जो सांकेतिक सांकेतिक मुद्रा होती है उसका अर्थ होता है निकृष्ट धातु के मुद्रे चलाना, जैसे तांबे, कांसे, ये सोने की मुद्रा में, सोने की मुद्रा की तुलना में सांकेतिक मुद्राएँ हैं। तो इसकी शुरुआत की थी मोहम्मद बिन तुगलक ने।
अलाउद्दीन खिलजी ने देवगिरी पर कब आक्रमण किया? तो अलाउद्दीन खिलजी का प्रसिद्ध आक्रमण है देवगिरी, जहाँ से देवगिरी की लूट बहुत प्रसिद्ध है। तो बारह सौ चौरानवे में अलाउद्दीन खिलजी ने देवगिरी पर आक्रमण किया। <clears throat> अगला हमारा प्रश्न, मोहम्मद तुगलक की मृत्यु पर किसने लिखा है कि सुल्तान को उसकी प्रजा से और प्रजा को सुल्तान से मुक्ति मिल गई? मोहम्मद तुगलक का शासनकाल जनता से हमेशा संघर्षमय रहा। तो एक कवि ने लिखा है कि सुल्तान को उसकी प्रजा से और प्रजा को सुल्तान से मुक्ति मिली, तो ये लिखा था बदायूनी ने। अगला प्रश्न, रजिया ने कब तक शासन किया? तो दिल्ली सल्तनत की एकमात्र महिला शासिका रजिया, तो इसने कब तक कब तक शासन किया? तो ये था 1240 तक। इन्होंने 1236 में शासन शुरू किया और 40 तक शासन किया। अगला प्रश्न, राजस्व के भ्रष्टाचार को खत्म करने हेतु दीवान मुस्तखराज की स्थापना किसने की? तो राजस्व में जो भ्रष्टाचार होता था उसको खत्म करने के लिए दीवान मुस्तखराज की स्थापना की थी अलाउद्दीन खिलजी ने। अगला प्रश्न, गुलाम वंश के सुल्तानों ने कब तक दिल्ली पर शासन किया? तो गुलाम वंश के सुल्तानों ने कब तक दिल्ली पर शासन किया? तो गुलाम वंश के सुल्तानों ने 1290 तक दिल्ली पर शासन किया और शासन शुरू किया था 1206 में और शासक थे ऐबक। अगला प्रश्न, किस सम्राट ने पहली बार ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया? तो दिल्ली सल्तनत में जो गैर मुस्लिम थे उन पर एक कर लगता था, धार्मिक कर जजिया, तो ये ब्राह्मणों पर नहीं लगता था, लेकिन फिरोज शाह तुगलक ने ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाया था। अगला प्रश्न, पारसी पर्व नौरोज को मनाने की शुरुआत किस शासक ने की? तो जो पारवी पर्व था, पारवी पारसी पर्व है नौरोज, जो उनका नया साल होता था, उसको मनाने की शुरुआत किस शासक ने की थी? तो ये की थी बलबन में, बलबन ने, गुलाम वंश के शासक ने। अगला प्रश्न, शशगनी किसका सिक्का सिक्का किसने चलाया था? तो शशगनी जो सिक्का था ये चलाया था फिरोज शाह तुगलक ने। अगला प्रश्न, किस गुलाम शासक ने शमसी राजवंश की स्थापना की? तो जो शमशी राजवंश की स्थापना की थी ये की थी इल्तुतमिश ने। अगला प्रश्न, राजस्व का दैवीय सिद्धांत किस शासक से संबंधित है? तो किस शासक ने कहा कि राजा ईश्वर का रूप है? उसने एक सिद्धांत दिया, राजस्व का दैवीय सिद्धांत। उसने ईश्वर के बाद खुद को ही ईश्वर का प्रतिनिधि माना, तो ये शासक था बलबन। इसने कठोरता से इसका पालन भी करवाया। अगला प्रश्न था, किसने अकाल राहत संहिता तैयार की थी? तो किस शासक ने अकाल राहत संहिता तैयार की? तो मैंने कहा था किसानों के लिए काम किया था मोहम्मद बिन तुगलक ने, तो इन्हीं ने तैयार की थी किसान, ये सॉरी, अकाल राहत संहिता। अगला प्रश्न, किस शासक ने स्वयं को रैयत आला कहा? तो दिल्ली सल्तनत में एक शासक ऐसा था जिसने स्वयं को कभी भी सुल्तान नहीं कहा। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि तेरह सौ अठानवे में, तेरह सौ अठानवे में जब तैमूर का आक्रमण भारत पर हुआ तो उस समय भारत में तुगलक वंश था। तो तु, अपने जीते हुए क्षेत्रों में तैमूर ने खिज्र खां को अपना उत्तराधिकारी बनाया। तो तैमूर की डर से कभी भी उसने खुद को सुल्तान नहीं कहा, खुद को रैयत आला कहा। अगला प्रश्न, सोने का सिक्का दिनार किसने चलवाया था? तो किस शासक ने सोने का सिक्का दिनार चलवाया था? तो ये चलाया था मोहम्मद बिन तुगलक ने। अगला प्रश्न, सिजदा और पाबोस प्रथा किस शासक ने चलवाई थी?
तो दो प्रथाएँ थी, सिजदा और पाबोस। सिजदा का अर्थ होता है राजा के सामने हम लेटना और पाबोस का अर्थ होता है उसके पाँव को चूमना। तो ये दो प्रथाएँ चलाई थी बलबन ने और कठोरता से इसका पालन भी अपने सूबेदारों से करवाया था बलबन ने। राजत्व का दैवीय सिद्धांत भी चलाया था बलबन ने। अगला प्रश्न, होली में भाग लेने वाला पहला मुस्लिम शासक कौन था? तो एकमात्र शासक भी कह सकते हैं होली में जो भाग लेता था मुस्लिम शासक वो था मोहम्मद बिन तुगलक। ये एक ज्ञानी शासक था ऐसा कहते हैं इसके बारे में। पढ़ा लिखा बहुत था, मतलब बहुत पढ़ा लिखा था, लेकिन नीतियाँ इसकी हमेशा विफल रही। सैयद वंश का पहला शासक कौन था? तो सैयद वंश का जो पहला शासक था वो था खिज्र खां, जो तैमूर के आक्रमण के बाद गद्दी पर बैठा। तुगलक वंश का उस समय अंत हो गया था। अगला प्रश्न प्रश्न कौन सी एक उपाधि गयासुद्दीन तुगलक की थी? तो इन चारों में से कौन सी एक उपाधि जो गयासुद्दीन तुगलक हैं, तुगलक वंश के संस्थापक, उन्होंने ली थी? तो उन्होंने एक उपाधि ली थी इसमें से, वो थी गाजी मलिक। अगला प्रश्न, किस शासक ने अपने सिक्कों पर अल सुल्तान जिल्ली अल्लाह अर्थात सुल्तान ईश्वर की छाया अंकित करवाया था? तो सुल्तान ईश्वर की छाया अंकित करवाया था मोहम्मद बिन तुगलक ने। जबकि राजत्व का जो सिद्धांत है कि सुल्तान ईश्वर का प्रतिनिधि है, ये कहा था बलबन ने, लेकिन सिक्कों पर छपाया था कि सुल्तान ईश्वर की छाया है मोहम्मद बिन तुगलक ने। अगला प्रश्न, इब्न बतूता की पुस्तक कौन सी है? तो हमने देखा इब्न बतूता मोहम्मद बिन तुगलक के समय भारत आए थे, तो इनकी एक पुस्तक भी थी, वो है रिहल्ला। अगला हमारा प्रश्न है, रक्त और तलवार की नीति किस शासक से संबंधित है? तो हमने देखा था रक्त और लोहा की नीति जो संबंधित थी बलबन से, और बलबन ने अपने विरोधियों को दबाने के लिए इस नीति का प्रयोग किया था। लेकिन रक्त और तलवार की जो नीति थी वो थी अलाउद्दीन खिलजी की। हुआ यह था कि अलाउद्दीन खिलजी के समय बहुत सारे मंगोल आक्रमण होते थे, तो मंगोलों के विरुद्ध उसने ये नीति अपनाई थी, रक्त और तलवार की नीति। अगला प्रश्न, दिल्ली में प्रथम अफगान साम्राज्य की नींव किसने डाली? तो दिल्ली में जो तुर्कों के मध्य प्रथम जो अफगान साम्राज्य था, अफगानियों का साम्राज्य की नींव जो डाली थी वो डाली थी बहलोल लोदी ने, लोदी वंश की स्थापना करके। अगला प्रश्न, गुलाम वंश का अंतिम शासक कौन था? तो गुलाम वंश गुलाम वंश का जो अंतिम शासक था वो था कैकूबाद। बारह सौ नब्बे में इसका अंत कर दिया गया खिलजी वंश के संस्थापक जलालुद्दीन खिलजी के द्वारा। अगला प्रश्न, भारत में तुर्की राज्य का संस्थापक कौन था? तो भारत में तुर्की राज्य का संस्थापक हम सभी जानते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक ने बारह सौ छह में तुर्की राज्य की स्थापना भारत में की थी। अगला हमारा प्रश्न, दौलताबाद किस शहर के लिए प्रयुक्त नाम है? तो दौलताबाद किस शहर को कहा जाता था सल्तनत काल में? तो ये कहा गया था देवगिरी में, देवगिरी को कहते थे दौलताबाद। और दौलताबाद के लिए राजधानी स्थानांतरित की थी मोहम्मद बिन तुगलक ने, जो उसका एक विरोधाभासी फैसला था, बाद में वो वहाँ से वापस चला गया था।
तो अगला प्रश्न, सुर्स क्या था? तो सुर्स था एक सिंचाई कर जो फिरोज तुगलक के साथ समय में लिया जाता था। अगला प्रश्न, मोहम्मद बिन तुगलक के समय कौन सा विदेशी यात्री दिल्ली आया? तो हम इसके बारे में बात कर चुके हैं। इब्न बतूता जो यात्री था मोरक्को से मोहम्मद बिन तुगलक के समय में भारत आए थे। अगला प्रश्न, अंतिम तुगलक शासक कौन था? तो अंतिम तुगलक शासक था नासिरुद्दीन महमूद। और हम बात कर चुके हैं कि तेरह सौ अठानवे में तैमूर ने जब आक्रमण किया तो अंतिम तुगलक शासक को गद्दी से हटा दिया। इसके बाद सैयद वंश की स्थापना हुई और खिज्र खां गद्दी पर बैठे। अगला प्रश्न, गुलरुखी के नाम से कौन सा सुल्तान फारसी में कविताएँ लिखता था? तो एक सुल्तान ऐसा भी था दिल्ली सल्तनत में जो गुलरुखी के नाम से कविताएँ लिखता था, तो ये सुल्तान थे सिकंदर लोदी। अगला प्रश्न, तुर्कान ए चहलगामी का अंत किसने किया? तो दिल्ली में जो चालीस अमीरों का दल राजा के लिए सुल्तान के साथ काम करने के लिए बनाया हुआ था, उसका अंत किसने किया? तो ये क्या था? बलबन ने। और बलबन ने इन्हीं के खिलाफ उस नीति का प्रयोग किया था, रक्त और लोह की नीति। अगला प्रश्न, तुर्कान ए चहलगामी संगठन की स्थापना किसने की थी? तो अंत तो किया था बलबन ने, लेकिन इस संगठन को बनाया किसने था खुद को मजबूत करने के लिए? तो ये बनाया था इल्तुतमिश ने, दिल्ली सल्तनत के दूसरे शासक। अगला प्रश्न, मुस्लिम अनाथ स्त्रियों और विधवा महिलाओं की सहायता हेतु दीवान खैरात विभाग की स्थापना किसने की? तो मुस्लिम अनाथ स्त्रियों और विधवाओं की सहायता के लिए जो विभाग बनाया था दीवान ए खैरात, तो इसकी स्थापना की थी फिरोज तुगलक ने। अगला प्रश्न, दिल्ली अभी दूर है किस शासक के लिए कहा गया था? तो दिल्ली अभी दूर है वो कहा गया था गयास, गयासुद्दीन, सॉरी, दिल्ली अभी दूर है कहा गया था गयासुद्दीन तुगलक के लिए। और ये कहा इसलिए गया था कि शेख निजामुद्दीन औलिया और गयासुद्दीन तुगलक के मध्य कुछ विवाद हो गया था, जिस कारण जब बंगाल अभियान पे गयासुद्दीन तुगलक था तो उसने कहा था कि जब तक मैं दिल्ली पहुंचूं उससे पहले शेख दिल्ली को छोड़ दें। तो शेख ने कहा था दिल्ली अभी दूर है, और हुआ भी ऐसा, गयासुद्दीन तुगलक दिल्ली आने से पहले ही मृत्यु को प्राप्त हो गई। अगला प्रश्न, सिकंदर सानी की उपाधि किसने धारण की थी? तो किसने सिकंदर सानी की उपाधि धारण की थी? तो इसका सही आंसर है अलाउद्दीन खिलजी। और सिकंदर सानी की उपाधि उसने इसलिए धारण की थी कि वो विश्व विजय का सपना देखता था। अगला हमारा प्रश्न, तुगलक वंश की स्थापना किसने की? तो तुगलक वंश की जो स्थापना की थी वो की थी गयासुद्दीन तुगलक ने, खिलजी वंश का अंत करके। अगला प्रश्न, अलाउद्दीन ने चित्तौड़ विजय कब की? तो अलाउद्दीन की प्रसिद्ध विजय है चित्तौड़ विजय, ये हुई थी तेरह सौ तीन में। चित्तौड़ विजय में ही हम देखते हैं रानी पद्मावती का जौहर भी है। मलिक मोहन, मलिक मोहम्मद जायस ने एक प्रसिद्ध रचना यहाँ पर की है पद्मावत। तो अगला प्रश्न है, दीवान अर्ज नामक सैनिक विभाग का सृजन किसने किया? तो दीवान अर्ज या हम इसे दीवान आरिज भी कहते हैं। तो इसका जो सृजन किया था वो किया था बलबन ने। बलबन ने पहली बार दिल्ली में स्थायी सेना रखी थी, तो इसीलिए उसने इस विभाग का, इस विभाग की स्थापना की थी। अगला हमारा प्रश्न, दीवान रियासत नाम से आर्थिक मामलों के विभाग का सृजन किसने किया? तो दीवान रियासत नाम से आर्थिक मामलों के विभाग का सृजन किया था ये किया था अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी के बाजार सुधार बहुत प्रसिद्ध हैं, तो इसने ही आर्थिक मामलों के लिए किया था इस विभाग का सृजन, दीवान रियासत। अगला प्रश्न, किस सुल्तान ने सर्वप्रथम आय का विवरण तैयार करवाया? तो कौन सा सुल्तान ऐसा था जिसने पहली बार अपने राज्य की सारी आय का विवरण तैयार करवाया कि हम वर्ष में कितना आय इकट्ठा करते हैं? तो ये किया था फिरोज तुगलक ने। फिरोज तुगलक ने पहली बार आय का विवरण तैयार करवाया। अगला प्रश्न, रक्त एवं लोह की नीति किस शासक ने चलवाई थी? तो रक्त एवं जो लोह की नीति थी वो मैं बता चुका हूँ पहले भी, बलबन ने चलवाई थी और अपने विरोधियों का अंत करने के लिए चलवाई थी। अगला प्रश्न, तैमूर के आक्रमण के समय दिल्ली का सुल्तान कौन था? तो ये हम बात कर चुके हैं। तैमूर के आक्रमण के समय दिल्ली का सुल्तान था नासिरुद्दीन महमूद, जो तुगलक वंश का एक शासक था। और बलबन जिसका रीजेंट था नासिरुद्दीन महमूद, वो भी वो भी तुर्क सुल्तान था, लेकिन वो गुलाम वंश का शासक था। अगला प्रश्न, आगरा की स्थापना किसने की थी? तो आगरा की स्थापना जो की थी वो की थी सिकंदर लोदी ने, लोदी वंश के शासक। अगला प्रश्न, सिक्कों पर टकसाल का नाम लिखवाने की परंपरा किसने शुरू की थी? तो दिल्ली सल्तनत में सिक्कों पर जहाँ से वो छपते हैं टकसाल, उसका नाम लिखवाने की परंपरा शुरू की थी इल्तुतमिश ने। अगला हमारा प्रश्न, सेना ही राजत्व है और राजत्व ही सेना है, किसका विचार था? तो किस शासक ने कहा सेना ही राजत्व है और राजत्व ही सेना है? तो ये कहा था अलाउद्दीन खिलजी ने। उसे अपनी सेना पे बहुत ज़्यादा विश्वास था और वो विश्वविजय का सपना भी देखता था। अगला प्रश्न, बाजार नियंत्रण प्रणाली किस शासक से संबंधित है? तो बाजार नियंत्रण प्रणाली जो प्रसिद्ध थी वो थी अलाउद्दीन खिलजी की। अगला प्रश्न, दीवान इंसाफ विभाग का कार्य क्या था? तो दिल्ली सल्तनत में एक विभाग विभाग था दीवान इंसाफ, तो इसका कार्य क्या था? तो इसका कार्य था शाही पत्र व्यवहार। अगला प्रश्न, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ? तो पानीपत का प्रथम युद्ध हम सभी जानते हैं 1526 में हुआ, जहां पर बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराकर दिल्ली के सुल्तानों का अंत कर दिया और मुगल वंश की स्थापना की। अगला प्रश्न, अलाउद्दीन खिलजी शासक बनने से पूर्व कहाँ का सूबेदार था? अलाउद्दीन खिलजी शासक बनने से पूर्व जो सूबेदार था वो था कड़ा मानिकपुर का सूबेदार था। यहीं से इसने देवगिरी पर आक्रमण किया था। अगला प्रश्न, खराज क्या था? तो खराज एक भूमि कर था। और आज का अंतिम प्रश्न है, लाहौर से दिल्ली राजधानी कौन लाया? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने जो गुलाम वंश की स्थापना की थी वो लाहौर में की थी और राजधानी लाहौर से दिल्ली जो लाया वो लाया इल्तुतमिश, और इल्तुतमिश को ही हम कहते हैं दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक। तो ये थे हमारे आज के क्वेश्चन।